गुड मॉर्निंग बच्चों, सुप्रभात। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो बच्चों, लास्ट पीरियड में हमने अपने जो पाठ एक है उसके प्रश्न उत्तर, खाली स्थान और शब्दार्थ कंप्लीट किए थे और मैंने आपको एक होमवर्क दिया था कि आपको यह कविता अपने होमवर्क कॉपी, जो आपकी कॉपी है उसमें आपको याद कर कर लिखना है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों ने लिख लिया होगा। तो अब मैं आपको आपकी क्लास वर्क में बाद में चेक करती हूँ। आज आप इतने एक्साइटेड हैं, मुझे पता है आप क्यों एक्साइटेड है, क्योंकि आज मैंने आपको बोला था कि हम एक गतिविधि करेंगे। तो गतिविधि के बारे में सबसे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगी, उसके बाद में हम वह गतिविधि स्टार्ट करेंगे। तो चलिए अपनी गतिविधि स्टार्ट करते हैं। यह हमारा पीरियड है स्टैंडर्ड टू, पीरियड सिक्स, श्रवण कौशल। तो बच्चों, हमारी जो गतिविधि है वह है श्रवण कौशल। श्रवण कौशल मतलब इंग्लिश में इसको लिसनिंग लिसनिंग स्किल बोलते हैं। मतलब कि कोई भी चीज़ हम सुनकर उस चीज़ को कितनी जल्दी कैप्चर करते हैं, मतलब उस चीज़ को कितनी जल्दी अपनाते हैं, यह हमारी एक्टिविटी उसी पे बेस है। तो सबसे पहले मैं श्रवण कौशल का आपको मतलब बताती हूँ। श्रवण मतलब होता है सुनना और कौशल का मतलब होता है प्रवीणता, मतलब कि हम सुनने में कितने ज़्यादा अच्छे से कैपेबल है, इससे हमें पता चलता है। तो बच्चों, इससे रिलेटेड ही मैं आपको एक एक्टिविटी यानी एक एक्टिविटी करवाऊंगी और इसमें मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगी। तो वीडियो आपको एकदम अच्छे से देखना है, उससे रिलेटेड मैं आपको कुछ भी प्रश्न पूछ सकती हूँ। तो वीडियो मैं आपको दो बार दिखाऊंगी, दोनों बार मैं आपको उसके बाद मैं पहले आपको पूछूंगी कि अगर आपको इसमें से कुछ क्वेरी होती है, जिज्ञासा होती है तो आप पहले मुझे पूछिए, फिर मैं रोल नंबर वाइज आप लोगों को बुलाऊंगी और इस गतिविधि की शुरुआत करूंगी। यह जो गतिविधि है बच्चों, इससे हमें लिखने में भी बहुत सहायता मिलती है। जैसे कि हम वर्ड्स को सुनते हैं, कोई भी अक्षर को सुनते हैं तो उसको एकदम परफेक्टली लिखना, यह हमारे श्रवण कौशल पर आधारित होता है। जब भी हम सुनकर कोई चीज़ ग्रहण करते हैं तो वह हमारी लिखने की योग्यता और सुलेख में बहुत अच्छे से सुधार करता है। तो सबसे पहले मैं आपको वो वीडियो दिखाती हूँ, आप आराम से ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखें। मैं दो बार ये वीडियो आप, वीडियो आपको दिखाऊंगी। तो अभी मैं आपको ये वीडियो दिखाती हूँ, चलिए तो वीडियो देखते हैं। कहानी का नाम है हंसना मना है। शांति और अरुण अच्छे मित्र थे। उन्हें एक दूसरे के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता था। घर वापस जाते समय अक्सर उनके बीच दौड़ लग जाती थी। शांति हमेशा खुश रहने वाली लड़कियों में से थी। एक दिन शांति धीमी धीमी चलती हुई कक्षा में आई। उसका चेहरा लटका हुआ था। वह बहुत उदास दिख रही थी।
क्या तुम्हें किसी ने डांटा? अरुण ने पूछा। शांति ने सिर हिलाकर मना कर दिया। सोना दीदी ने उसका नाम पुकारा। उसने उपस्थिति भी नहीं कही। शांति कुमारी, सोना दीदी ने ऊँची आवाज़ में फिर से पुकारा। शांति ने अपना हाथ खड़ा कर दिया। क्या तुम्हारे गले में खराश है? सोना दीदी ने पूछा। उसने अपना सिर हिलाकर ना कह दिया। उसका चेहरा लाल हो गया, मानो उसे बुखार हो। दोस्तों ने सोचा, आखिर शांति इतनी उदास क्यों लग रही थी? अरुण शांति को हंसाना चाहता था। उसे एक उपाय सूझा। उसने अपना बस्ता खोला और उसमें से कुछ निकाला। जैसे ही वह शांति को दिखाने दौड़ा, वह चीज़ उसके हाथ से फिसल गई। शांति ने देखा कोई चीज़ उड़कर उसके पास आ रही थी। उसने लपक कर उसे पकड़ लिया। उसे देखा एक बड़ा सा रबड़ का मेंढक। फिर उसने अपने मुँह खोले और ज़ोर से हंसने हंसने लगी। तब अरुण और सभी को समझ में आ गया क्यों शांति पूरे दिन ना हंस रही थी, ना बात कर रही थी, क्योंकि उसके सामने के चार दांत गायब हो गए थे। इसलिए शांति ने अपने दोस्तों को कहा कि मेरे चार दांत नहीं थे, इसीलिए मैं नहीं हंस रही थी। Thank you. तो बच्चों, आपको यह कहानी कैसी लगी? मेरे ख्याल से बहुत अच्छी लगी होगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, अब इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ क्वेश्चंस पूछूँगी। तो इससे संबंधित जो भी मैं प्रश्न पूछूँगी वह मैं रोल नंबर वाइज आपको यहाँ बुलाऊँगी और रोल नंबर वाइज आपको इनका आंसर देना है। तो मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ किस टाइप के क्वेश्चन मैं आपको पूछ सकती हूँ। तो अभी आप मुझे साथ में, पूरी क्लास मुझे साथ में आंसर देंगे। जैसे शांति का मित्र कौन था? तो उत्तर होगा अरुण। आ, शांति कैसी लड़की थी? शांति हमेशा खुश रहने वाली लड़की थी। इस प्रश्न का उत्तर यही होगा। इस प्रकार आपको कोई भी क्वेश्चन मैं पूछ सकती हूँ। तो आप उसके लिए रेडी हो? वेरी गुड, मैं आपसे यही आशा करती हूँ। तो अब यह हो गया, यही, यह हो गई हमारी यहाँ गतिविधि समाप्त। नेक्स्ट क्लास में हम कुछ और स्टार्ट करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।